हेलो फ्रेंज, वेलकम टे ट्वन्टीफो नॉलेज ये ओफिशल यूट्यूब चैनल, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, नेशनल एल्बिटी कम एंटरंस टेस्ट यूजी, नेट यूजी दो हजार चौबिस का ओनलाइन फॉर्म आप कैसे अपलाए कर सकते हैं, स्ट की डेटेल्स को चैक आउट कर सकते हैं, और अगर आप एप्लिकेबल है, एलिजीबल है, अपलाए करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर नीट यूजी दो हजार चौबिस के लिए ओनलाइन अपलाए कर पाएंगे, बात करते हैं अब इसके फॉर्म आपलाए प्रोसेस के ब मिलता है, आप यहाँ पर किलिक करेंगे, इंफॉर्मिशन बुलेटिन आप इंग्लिश और हिंडी में पढ़ सकते हैं, एप्लिकेशन फीस जो आपकी लगने वाली है, उसकी जानकारी आपको दे गई है, और इसके बार आपको इस टैप यहाँ पर बताए गए हैं, यहाँ से अधार कार नमबर डाल कर आप जनरेट OTP करेंगे, और उसके बाद आप जो है वेरिफिकेशन करने के बार लॉग इन कर सकते हैं, अगर आपके पर डिजी लोकर है, तो आप यहाँ पर डिजी लोकर पर किलिक कर सकते हैं, और लॉग इन कर सकते हैं, डिजी लोकर के करना है और आपकी डिटेल्स को जो है फैच्च कर लिया जाएगा इसके बाद फैंसे यहां पर देखिए डिजी लोकर नहीं है तो आप यहां से क्रेट कर सकते हैं अगर आपके पास इंडियन पासपोर्ट है पैन कार्ड है यहां पर मिल जाते हैं आपके अकॉर्डिंग जो यहां पर यूज करना चाहें लोग इन करने के लिए वह आप कर सकते हैं माली जी आप पैन कार्ड से करना चाहें तो पैन कार नंबर देकर आप यहां से प्रोसीड कर देंगे तो आपको यहां पर आपके अकॉर्डिंग ऑप्शन को सलेट करना है अधार का नंबर देना है OTP करना है OTP को verify करने के बाद आप जो है login कर जाएंगे इसके बाद यहां पर देखिए सबसे पहले आपको यहां पर एंटर करना होगा आपका जो नाम है आपकी मार्चीट के according वो आपको देना है इसके बाद आपको फ्रेंट से यहां पर आपका जो फादर नेम है वो आपको देनी होगी gender select कीजिये nationalty select कीजिये पैचान id आपकोई भी वैलेट आपको state select करना है, इसके बार आपको आपका district select करना है, आपको फ्रेंट से यहाँ पर pin code एंटर करना होगा, तो यह basic जानकारी है, जो कि आप देंगे, इसके बार country code पर आपको यहाँ पर इस option को select करना है, आपका mobile number और mail ID आपको enter करनी होगी, अगर यह add the same है तो आप सेमस पर होना जरूरी है, तो आप देखिए friends, यहाँ पर मैं आपको show करता हूँ, sample के तोर पर जो आपका password कैसा होना चाहिए, तो आप यहाँ पर uppercase use कर सकते हैं, इसके रावा friends, आप यहाँ पर small letters use कर सकते हैं, आप यहाँ पर कोई भी special character use कर सकते हैं, तो यह guidelines को आपको follow करना है, password करना है, कोई भी security question लीजिए, security question का answer दीजिए, इस capture code को fill कीजिए और यहाँ से submit कर दीजिए, इसके बाद friends, आपका registration page का preview आपके सामने open हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए आपने आपना नाम, आपका date of birth, आपका father name, आपका gender, address, mobile number, mother name और mail ID, यह सब आपने check कर लिया सकते हैं, तो यहाँ पर submit and send OTP करने के बाद, आपके पास एक OTP आती है, वो OTP आपको verify करनी होती है, तो यहाँ पर friends, देखिए, जो आपकी mail ID है, उस पर एक OTP जाती है, OTP अगर आपको inbox में नहीं मिलती है, ता आप spam folder चेक कर सकते हैं, इसके बाद आप इस capture code को fill करने के ब आप यहाँ से देखिए, लोगिन कर सकते हैं, तो basic step है, जहां से आपको इसमें लोगिन करना होगा, लोगिन करने के बाद, आपको देखिए, डैस्वोर यहाँ पर open हो जाएगा, और डैस्वोर आपर होने के बाद, आपको देखिए, complete application form का option मिलता है, अब इसको application form को complete करन है, और उसके बाद complete application form वाले option पर जाकर form को apply करना होगा, इसके बाद, यहाँ पर देखिए, आपके सामने जो nest option आता है, वो है contact details का, तो यहाँ पर देखिए, आपकी जानकारी automatic आपको fill up मिलेगी, आपका जो emergency mobile number है, और आपका emergency mail ID number है, मतलब कोई भी अधर आपके पास mail ID और mobile number है, आपका है या parents का या garden का है, उनकी जानकारी आप यहाँ पर दे सकते हैं, इसके बाद fans आप इस capture code को fill करेंगे, यहाँ से I agree करेंगे, I agree करने के बाद save and nest कर देंगे, इसके बाद fans नेस्ट option जो आता है, इसमें आपसे पूचता है, राज जय, केंदर, सासित, प्र diabetic candidate है, तो yes or no करेंगे, place of residence, ruler मतलब grammy, urban मतलब शहरी है, वो आपको देना है, family income कितनी है, तो annual जो वारसिक आया है, वो आपको यहाँ पर देनी होगी, इसके बाद अगर आप minority company से belong करते हैं, मतलब जैन सिक, बहुत पारसी, मुसल्मान, तो आप yes करेंगे, नहीं तो आप no क UG2024 में जो dress code है, वो आपको यहाँ पर पहनना है, आप यहाँ पर yes करेंगे, इसके बाद इस capture code को फिल करना है, I agree करना है, और save and nest कर देना है, इसके बाद आप से पूसता है, कि आप PH candidate है, तो yes कर सकते हैं, आपका PH का disability का प्रकार कौन सा है, percentage कितना है, और इसके बाद करना है, I agree करना है, और save and nest कर देना है, इसके बाद फिल से next option है, applying for, तो आप need के लिए apply कर रहे हैं, question paper medium आपको कैसा चाहिए, वो आपको देना है, exam state कौन सा चाहिए, city कौन सी चाहिए, वो आपको यहाँ पर select करना होगा, तो आपके according जो भी centers आप यहाँ पर लेना चाहें इसके बाद है, father या garden का occupation क्या है, तो वो आप यहाँ पर multiple options है, वो आप select कर सकते हैं, qualification क्या है, तो वो आप यहाँ पर select कर सकते हैं, mother का occupation क्या है, तो आप इनमें से कोई भी option को select कर लें, अगर यह not applicable है, तो not applicable दे सकते हैं, other है तो other select कर सकते हैं, जिसे house wife है, तो आप कर सकते हैं उनकी qualification क्या है तो आपको यहां पर प्रोवाइड करनी होगी इसके बाद आप इस capture code को यहां पर फिल करेंगे इसके बाद I agree करेंगे और उसके बाद save and nest कर देंगे इसके बाद qualification section है तो यहां पर इस जाटा को ध्यान से पढ़ना है जिसमें आपको सबसे बहुत तैंथ में देखे पास आउट रहेगा आपको यहां पर मिल जाती है तो आपके according जो भी आप यहां पर देखे बोड रहा है वह आप select कर लेंगे नहीं है तब other select यहां से कर सकते हैं इसके बाद school या college का नाम आपको यहां पर देना होगा तो पूरा नाम आप यहां पर देंगे और उसके बाद फ्रेंस आपको यह पर देखिए उसका जो address है वह आपको यहां पर एंटर करना होगा पूरा address और school या college का पिन कोड क्या है वह आपको देना है मतलब जहां पर वह है वह उसका पिन कोड क्या है आपका 10 का रोल लंबर आपको देना है और इसके बाद आपको परिक्षा मोड परसेंटेज है तो नहीं की है तो आप not applicable कर सकते हैं पर आप 11 पास आउट है तो आप पास कर सकते हैं आपका ear of passing क्या है मतलब आपने कब इसको पास किया है इसके बाद योकिता आपकी 11 रहेगी इसकूल बाखी सेम जानकारी आपको यहां पर देनी होगी तो आपके according जो भी आपकी जानकारी ह state board आपका जो district है आपका जो address है school का उसाब आपको यहां पर देना होगा अब देखें यहां पर फ्रेंसे 11 वी में वैसे board होती नहीं है पर mainly जो board की जो एक्जाम आपके लगते हैं उसमें फ्रेंसे आप यहां पर जो भी board है आपका वो आप दे सकते हैं इसके बाद स्कूल college का नाम आप दे सकते हैं pin code दे सकते हैं roll number दे सकते हैं और result mode आपको यहां पर देना होगा अब इसके बाद है 12 अब 12 में फ्रेंसे आपको देखिए pass out है तो pass select करेंगे उतरीन होने का वर्स आपको यहां पर मिल जाएगा अगर आप appearing है तब appearing select कर सकते हैं और उसमें फ्रें admit card आपके पास नहीं है तो wait कर लीजिए क्योंकि last date इसकी जो है 9 मार्स तक है तब तक आपका फ्रेंस जो admit card आपके पास होगा ही तो आप अपना यहां पर form apply कर सकते हैं तो roll number यहां पर देना जरूरी है appearing में pass out है तो आप pass out में same आपका जो भी passing year है वो आप जानकारी provide करें तो यहां पर आपको ज्यादा details वो फिल करने की जोड़ नहीं है अगर आप appearing नहीं है पास out है उस condition में आपको multiple options मिल जाएंगे जिसमें आपको code यहां पर select करने होंगे तो यहां पर friends आप code पर आ जाते हैं तो देखे code 1 जो है इसमें आपको automatic कहा गया है appearing in qualifying exam जो कि class 12 जो है आप इस option को select करेंगे इसके बाद friends से Ness code जैसे आपका code 2 है इसके बाद friends से देखे आपका code 3 है तो इसमें intermediate pre-degree examination आपने science से किया है pre-professional pre-medical exam with physics chemistry bio आपने code 4 आपका यहां पर लगेगा 3 year degree course अगर आपका यहां पर first year का है तो code 5 लगेगा BSc examination है तो code 6 लगेगा और इनके अलावा कोई भी अदर आपकी examination है जिसमें last 2 year में आपने 10 plus 2 study में physics chemistry biology आपने पड़ी है ताप code 7 दे सकते हैं अगर आपको कोई option समझ में नहीं आ रहा है उस condition में आप simply code 7 यहां पर select कर सकते हैं और आप normally अगर आपने 12th pass out किया हुआ है तो आप simply यहां पर code 2 यहां पर select कर सकते हैं जिसमें higher senior secondary examination जो कि 12th के equivalent है वो आपको यहां पर देना है जो कि 12th year of study है जिसमें last 2 years मतलब 11th and 12th आपने physics, chemistry, biology, biotechnology में से कोई भी subject पड़ा है तो यहां पर अपने option को select करेंगे तो यहां पर फेंसे आपको qualifying exam का code दे देना है place of schooling दे कौन सा है बाकी same जानकारी आपको यहां पर देनी होगी तो आपको यहां पर फेंसे आपके according जो भी आपकी जानकारी है बोड कौन सा है वो आप यहां पर select कर सकते हैं school का नाम क्या है pin code क्या है roll number क्या है result mode क्या है वो आपको यहां पर देना होगा आपके numbers की entry करनी होगी अ आप simply इस capture code को यहाँ पर fill करेंगे इसके बाद I agree करेंगे और save and nest कर देंगे इसके बाद देखिए अगर आप जुडवा भाई भाई भेहन है तो आप यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ नो कर सकते हैं इसके लवाँ आपको यहाँ पर पहले कभी शामिल हुए है तो आपका photograph signature upload अब देखिए photograph है passport size signature है postcard size है और आपका left and right thumb impression आपको यहाँ पर upload करना होगा तो यह कैसे upload करना है तो इसके लिए फ्रेंज से देखिए notification के page number 163 पर आपको sample photo दी गई है तो आपको यहाँ पर देखिए candidate का नाम देना है और date of taking photograph जो की latest photo आपकी होनी चाहिए 10- 200KB में आपको यह upload करना होगा postcard size photograph भी same होनी चाहिए 10-200KB के बीच में JPG format में इसके भी आपका नाम और date of taking photograph आपका यहाँ पर mention होना जरूरी है इसके बार फ्रेंज से आपको left and right thumb impression देखिए इस तरह से upload करना है कि आपकी जो दसो जो आपकी उंगलिया और अंगुठे ज इसके बार नीचे आपको signature upload करना है जो कि black pen से आप upload कर सकते है JPG format में तो यहाँ पर फ्रेंज से आपको यहाँ पर documents को upload करना होगा और उसके बाद ही अपने step पर जा सकते हैं sample photo मैंने आपको show कर दी है इसके बाद आपके application form का preview है जहाँ पर फ्रेंज से आपने आपका नाम mother name, mobile number, date of birth, gender, mail ID आपने यहाँ पर सब details को check कर लिया है तो आप यहाँ से friends इसे final submit कर सकते हैं अगर आपको लगता है कोई गलती है तो back जाकर उसे सही कर लें इसके बाद फ्रेंज से यहाँ पर देखिए आपको payment करना है पेनाओ वाले option पर click करना है उसके बाद multiple options है आप इ आप यहाँ पर complete कर सकते हैं जैसे ही payment verify होगा आपका final print out आप save करके अपने पास रख पाएंगे तो यहाँ पर friends से मैंने आपको सारी जानकारी provide कर दी है कैसे आप NTA NEET UG 2024 का online form apply कर सकते हैं अगर आपको हमारी update पसंद आई है तो like, subscribe जरूर कीजिए बाकी की जानकारी के लि कर दो